कार्याले में फार्मासिष्ट की जॉइनिंग करने एक यूवक फर्जी अपॉंट्मेंट लेटर से आया, पुलिस ने रोपी यूवक को गरफतार कर लिया है। रही है थाना सदरवाजाद छेतर के अंतरगत मुख चिकित सा अधिकारी कार्याले पर उस वक्त रणकम मच गया पुलिस के द्वारा छाप इमार कारेवाई की गई तो बता गया कि साजाप और निवासी गोविंद मत्वरा सीमो कार्याले पर फरजी जोइनिंग लेटर लेकर जोइनिंग करने के लिए पहुचा था मामले का खुलासा उस वक्त हुए जब सीमो कार्याले के द्वारा जोइनिंग संबंदित कागजात लखनव सत्यापन के लिए भीजे गई पकड़े के आरोपी के बारे में जानकारी देती हूँ सीमो कार्याले के पर सासनी का दिकारी डॉक्टर भुषदेव सींग ने बताए गोविन नाम के व्यक्ति कारियाल ऐसे ग्रफतार किया गया है उसके पास जो कागजात मिले हैं वो फरजी उन्होंने यही बताए है व्यक्ति पिछले तीन दिन से मतुरा में है और फार्मासिस्ट की पूष्ट की जोइनिंग के लिए आया था जोइनिंग से पहले विवाग द्वारा संबन्दित कागजों को सासन को भेजाता है और वहां सत्यावित होने के बाद जोइनिंग दी जाती है सासन में इसका कोई रिकार्ड नहीं मिला तो सासन की उच्च अधिकारिया द्वारा ये जानकारी दी गई कि यह व्यक्ति फरजी जोइनिंग लेटर लेकर अन्य कागजाद लेकर नोकरी पाने के फ्राग में पुलिस के द्वारा कारेवाई करते हुगर अफ़तार कर लिया गया और वैधाने कारेवाई की जा रही है ललित उपाद्याय मतुरा समाचार 24 एक गोविन गुमार नाम के वेक्ति जो साज्चापुर जिले के रहने वाले हैं जो डारेक्टेट लख्षों से एक आदिस लेकर आयते और उसमें बताया था कि उनकी वहां से न्युक्ति है उसकी हम लोगों ने पुरस्ची कराई वहां से लिखकर आया और चुकि आज वो यहां आया था अभी चार दिन या लवाग चार दिन के करीब हो गए वो उसने य इस समय थाना कोटवाली मत्रा की पास है वो इस समय और हमारे विखक गारवाश की विर्द कारवाई करा जा रही है